इब्राहिम का भय और परमेश्वर का अद्भुत आश्वासन। क्या आपके जीवन में कभी ऐसा समय आता है कि विश्वास में चलने के बावजूद भी आपके चारों तरफ अंधियारा ही दिखाई दे रहा होता है और मन में बड़ा भय छा जाता है? दरअसल ऐसा हर मसीह के साथ होता है और यह कोई असामान्य बात नहीं है और ना ही इसमें कुछ बुराई है। परमेश्वर ने मनुष्य को भावनाएँ दी हैं, फीलिंग्स एंड इमोशंस, और भावनाएँ अपने आप में अच्छी हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं एक मसीही विश्वासी की, तो यह जरूरी नहीं कि उसका विश्वास और उसकी भावनाएँ हमेशा साथ-साथ चल रहे हों। कभी-कभी हमारा विश्वास तो अपनी जगह पर होता है, लेकिन हमारी भावनाएँ हमारे विश्वास से विपरीत दिशा में चल रही होती हैं। उसका मुख्य कारण होता है हमारे हालात। कभी-कभी ऐसी परिस्थितियाँ आ जाती हैं कि यीशु पर हमारा विश्वास तो अपनी जगह पर होता है, लेकिन हमारे मन में बेचैनी और घबराहट आ जाती है और समझ नहीं आता कि क्या करें। मतलब हमारी भावनाएँ हमारे विश्वास का साथ नहीं दे रही होती। तो ऐसा ही कुछ इब्राहिम के साथ भी हो रहा था। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप विश्वास में चल रहे हैं तो मन में चल रही भावनाओं के विषय में परमेश्वर से बात करने में कोई बुराई नहीं है, चाहे वे अच्छी भावनाएँ हों, बुरी हों या कड़वी हों इत्यादि। आप खुलकर उन्हें प्रभु के सामने रख सकते हैं। वैसे भी प्रभु से कुछ छिपा तो होता नहीं है, वो तो आपके मन का हाल जानता ही है। जरूरी बात केवल यह होती है कि हमें अपनी भावनाओं को अपने विश्वास पर हावी नहीं होने देना चाहिए। हमारा विश्वास हमेशा यीशु के वचन पर आधारित होना चाहिए, अपनी भावनाओं पर नहीं। पिछले अध्याय में इब्राहिम एक बड़ा युद्ध जीतकर आया था और उसने अपने चारों तरफ परमेश्वर का अनुग्रह महसूस किया था, जिसकी वजह से उसे विजय मिली थी। लेकिन उसके कुछ समय बाद ही उसमें डर आ गया, जैसा इस अध्याय में लिखा है। कई बार ऐसा हो जाता है कि एक बहुत बड़ी सफलता के बाद एक अनजाना सा डर मनुष्य के मन में आ जाता है। इब्राहिम के डर का एक कारण यह भी हो सकता है कि जिन चार शक्तिशाली राजाओं को इब्राहिम युद्ध में हरा कर आया था, संभव था कि वे कुछ समय बाद अपनी सेना फिर तैयार कर लें और इब्राहिम से बदला लेने के लिए आ जाएँ और इब्राहिम को मार दें, क्योंकि आमतौर पर पूर्व के राजा हार के बाद चुप नहीं बैठते थे, बदला अवश्य लेते थे। तो इब्राहिम को लगा होगा कि अगर वे राजा उसे मार देते हैं तो ना तो उसका वंश आगे बढ़ेगा और ना ही परमेश्वर की योजना पूरी होगी कि इब्राहिम के वंश से ही मानव जाति का उद्धारकर्ता जन्मेगा।
हो सकता है कि इसी भय के कारण वो यहोवा से निरंतर प्रार्थना कर रहा हो कि वो उसका डर दूर करे और इसीलिए यहोवा ने उसे दर्शन दिया। उत्पत्ति पंद्रह एक। इन बातों के पश्चात यहोवा का यह वचन दर्शन में अब्राम के पास पहुँचा कि हे अब्राम, मत डर, तेरी ढाल और तेरा अत्यंत बड़ा फल मैं हूँ। तो यहाँ पहली बार परमेश्वर ने बाइबल में कहा, मत डर, फियर नॉट. और इसके बाद आगे जाकर यही शब्द परमेश्वर ने इब्राहिम के पुत्र इसहाक और इसहाक के पुत्र याकूब से भी कहा। फिर उसके बाद निर्गमन, गिनती, व्यवस्था विवरण, फिर यशायाह और आगे बहुत बार पुराने और नए नियम में कहा, मत डर। और आज भी हम मसीहियों से यीशु कहता है, मत डर, फियर नॉट. परमेश्वर ने यहाँ अब्राम का नाम भी लिया। वो परमेश्वर जिसने करोड़ों तारे और असंख्य जीव जंतु बनाए, वो हमें हमारे नाम से जानता है। मतलब उसका हर विश्वासी से एक व्यक्तिगत संबंध है, अ पर्सनल रिलेशनशिप। अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे website Hindi Bible study dot com पर देख सकते हैं। यह वीडियो हमारे दिसंबर के वीडियोस में अपलोड किया हुआ है, तो जिनके पैकेज में भी दिसंबर का महीना शामिल है उनको यह वीडियो उनके माय अकाउंट में दिसंबर के वीडियोस में मिल जाएगा। अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपया गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर इस्तेमाल करें। तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएँ और ऊपर गूगल क्रोम टाइप करें, फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये एकदम फ्री है। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स टाइप करें, फिर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये भी एकदम फ्री है। इसके बाद आप गूगल क्रोम ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें Hindi Bible study dot com type करें, मतलब पूरा Hindi Bible study dot com एक साथ बिना किसी गैप के। तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियोस अच्छे से चलेंगे। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के Hindi Bible study dot com type कर सकते हैं। उसमें भी हमारे वीडियोस बिल्कुल आराम से चलेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बेहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन्ह दबाकर 240p, 240p सेलेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत ही कम डेटा खर्च होगा।
240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए। अगर आप हमारे WEBSITE के विषय में जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो आप YouTube पर हमारा संदेश देख सकते हैं, जिसका शीर्षक है एक विशेष सूचना, हमारी मिनिस्ट्री का अगला चरण, second phase of our ministry. उसका लिंक इस वीडियो के नीचे दिया हुआ है।